Hello everyone, welcome to OOkul India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और इस चैनल पर हम लोग जो है आज काफ़ी दिनों के बाद मिल रहे हैं और आज हमारा मिलने का जो मकसद है वो ये है कि अब कुछ ही दिन बचे हैं, ठीक है। आपका सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम जो है वो आने वाला है, इस साल का प्रीलिम्स होने वाला है 28 मई को। तो हमने सोचा कि जो 2022 का CSAT था उसको एक बार थोड़ा सा डिटेल में सॉल्व कर लिया जाए, है ना। 2018 और 2019, ठीक है, 2018, 2018 एंड 2019, ये दोनों जो CSAT पेपर्स हैं ये ऑलरेडी हमारे चैनल पर अवेलेबल है। ये हमने पिछले साल जो है वो डिटेल में डिस्कस किए हुए थे। 2021 का भी जिस दिन पेपर हुआ था उस दिन हम लोगों ने एनालिसिस किया था। 2022 का भी हालांकि एनालिसिस किया था, लेकिन उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऐसे थे जो उस दिन डिटेल में डिस्कस नहीं हो पाए थे, ठीक है। तो अभी बेसिकली प्लान ये किया गया है कि आने वाले कुछ दिनों में, मतलब पार्ट बाय पार्ट हम इस पूरे पेपर को लेंगे, क्योंकि टोटल 80 क्वेश्चंस होते हैं और सारे क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस करना है तो एक ही वीडियो अगर उसका बनाया जाएगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। अभी आप लोगों के पास इतना समय नहीं है कि आप 4-5 घंटे लगा के जो है एक मतलब CSAT को दें। अभी आप लोगों को जो है वो अपने बाकी सब्जेक्ट्स भी पढ़ने हैं। जीएस पेपर 1 जो होता है प्रीलिम्स का, उसके लिए भी आप लोगों को तैयारी करनी है, अपना रिवीजन वगैरह करना है। तो इसलिए हम लोगों ने ये प्लान किया है कि डेली बेसिस पर 10-10 क्वेश्चन हम लोग लेंगे, हर वीडियो में 10 क्वेश्चन लिए जाएंगे और अराउंड 8 वीडियोस के आसपास में ये पूरा सेशन जो है, मतलब पहले हम लोग स्टार्टिंग करेंगे क्वांट और रीजनिंग से, और उसके बाद अगर आप लोग की डिमांड होगी, अगर आप लोगों को ज़रूरत होगी तो फिर हम लोग जो है कॉम्प्रिहेंशन वाले पार्ट पर भी चलेंगे, ठीक है। और पूरे के पूरे जो 80 क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे 8 वीडियोस में। तो रोज़ का लगभग आधे पौन घंटे का वीडियो होगा, तो वो 10 क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं उससे, क्योंकि इतनी तो तैयारी आप लोगों को CSAT की करनी भी पड़ेगी, है ना, क्योंकि CSAT को हल्के में मत लीजिएगा, क्योंकि CSAT जो है वो पिछले कुछ समय से, पिछले 3-4 साल से CSAT का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा ऑन दी हायर साइड है, क्वेश्चंस थोड़ा सा जो है वो टफ आ रहे हैं और काफ़ी सारे ऐसे लोग भी जो है वो देखने में रहते हैं, मतलब देखने में उनका रिजल्ट आता है कि जो जीएस पेपर 1 होता है उसमें उनका परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया होता है, है ना, मतलब उसमें वो 120, 130 के आसपास तक पहुंच जाते हैं पेपर 1 में, लेकिन CSAT में जो कट ऑफ मार्क्स है 33% या 200 में से 66 मार्क्स जो आपको चाहिए वो कभी-कभी नहीं आ पाते हैं। तो इसलिए CSAT को जो है आप लोग हल्के में मत लीजिएगा। तो फिलहाल हम लोग आज के जो 10 क्वेश्चंस हैं उनकी तरफ चलते हैं और अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए ऐसे ही हम लोग एक एक क्वेश्चन को जो है वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको और बड़ा अगर आप लोगों के लिए कर दूं, देखिए ये क्वेश्चन है, एक एक करके क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि what is the value of x in the sequence. इस तरीके के जो क्वेश्चंस हैं वो मैं कहूँगा कि काफ़ी आसान भी होते हैं कभी कभार, और कभी कभार काफ़ी थोड़ा सा डिफिकल्ट भी हो जाते हैं। उसके पीछे रीज़न ये है कि अगर इस तरीके की सीरीज़ में आपको पैटर्न देखना होता है, अगर तो आपको पैटर्न समझ में आ गया है ना, जल्दी से अगर आप लोगों ने पैटर्न ट्रैक कर लिया तो आप नंबर निकाल सकते हैं। लेकिन अगर कभी कभार अगर पैटर्न आप ट्रैक नहीं कर पाए तो थोड़ा सा ये क्वेश्चन ट्रिकी हो जाता है, या थोड़ा सा आप लोगों का जो समय है वो ज़्यादा इसमें लग जाता है। फिलहाल यहाँ पर जो ये क्वेश्चन था ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था। एक आपको सीरीज़ दी हुई है, इस प्रकार की सीरीज़ दी हुई है ट्वेंटी, उसके बाद टेन, फिर से आगे टेन, फिर आपको दिया है फिफ्टीन, थर्टी, सेवेंटी फाइव और इसका जो नेक्स्ट नंबर है वो आपको यहाँ पर निकालना है, ठीक है। इस पैटर्न को आप ऑब्जर्व करें, सीरीज के पैटर्न को ऑब्जर्व करें तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ट्वेंटी मल्टीप्लाइड बाय पॉइंट फाइव जो कि होता है दस, ठीक है। सेकंड से थर्ड नंबर पर चलें तो टेन मल्टीप्लाइड बाय वन जो कि होता है again ten, ten into ten multiply by one point five तो ये हो जाता है फिफ्टीन, ठीक है। हमें पैटर्न समझ में आ रहा है। फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो आ जाएगा थर्टी, थर्टी को मल्टीप्लाई करेंगे टू पॉइंट फाइव से तो आ जाएगा सेवेंटी फाइव। यानी कि हमें जो यहाँ पर लास्ट में जो क्वेश्चन लिखना है, जो नंबर लिखना है वो क्या होगा, सेवेंटी फाइव इंटू टू पॉइंट फाइव तक तो हो चुका है, इंटू थ्री, ठीक है। सेवेंटी फाइव इंटू थ्री इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिंपली आपका क्या आ जाएगा टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये बेहद सिंपल क्वेश्चन था, वेरी इजी क्वेश्चन। इसका आंसर होगा option D, that is two twenty five. हम लोग यहाँ पर सेट ए डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। जो क्वेश्चन के नंबर आप लोगों को यहाँ पर दिखेंगे वो सेट ए के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बड़ा आसान था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था ये, थोड़ा सा पढ़ने में क्वेश्चन लंबा है, फिर भी कोई बात नहीं, आराम से इस क्वेश्चन को हम लोग पढ़ेंगे। क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है कि एक आइडेंटिटी कार्ड है जिसमें A B C D E F G इस इस फॉर्मेट में कोई नंबर है, ठीक है।
और A B C D E F G तो उसने ऐसे ही लिख दिया, मतलब वो बेसिकली नौ नंबर है उसमें। और वो नौ नंबर कौन कौन से हैं? सॉरी नौ नहीं, सात नंबर है, ठीक है, सात नंबर है, one two four five seven eight और नाइन। इन नंबरों के किसी कॉम्बिनेशन से, मतलब किसी तरीके से ये नंबर्स लिखे हुए हैं, ये डिजिट्स लिखे हुए हैं, और एक सात डिजिट का एक नंबर बनाया है जो कि आईडी कार्ड का नंबर है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन पढ़ने में थोड़ा सा लंबा है तो इसको आराम से पढ़ेंगे। पहले ये क्वेश्चन कहता है कि जो ये पूरा का पूरा नंबर है, जो ये सात डिजिट का, जो सात अंकों का पूरा का पूरा नंबर है, वो नौ से डिविजिबल है, ठीक है, कि नौ से उसमें पूरा का पूरा डिवाइड होता है। उसके बाद अगर हम राइट से एक डिजिट को डिलीट करते हैं, अगर first digit from the right, ठीक है, राइट मतलब इस तरफ से, ठीक है ना, राइट मतलब इस तरफ से अगर हम लोग एक डिजिट को डिलीट करते हैं तो छह डिजिट का नंबर बनेगा। वो छह डिजिट का नंबर जो है वो छह से डिविजिबल है, ठीक। चलिए आगे देखिए, इसके बाद अगर आप लोग राइट से दो डिजिट को डिलीट करते हैं, मतलब जो ओरिजिनल नंबर था सात डिजिट का, उसमें से आप राइट से अगर दो डिजिट को डिलीट करते हैं तो ओरिजिनल नंबर जो नंबर बनता है वो डिविजिबल बाय फाइव बनता है। उसके बाद आप राइट से ओरिजिनल नंबर में से तीन डिजिट डिलीट करेंगे तो सात डिजिट का टोटल नंबर है, तीन डिजिट डिलीट कर देंगे तो क्या बनेगा, पाँच डिजिट का, सॉरी चार डिजिट का नंबर बनेगा। तो वो जो चार डिजिट का नंबर है वो चार से डिविजिबल है। आप ओरिजिनल नंबर में से चार डिजिट डिलीट कर लीजिए राइट से, तो नंबर कितना बचेगा, तीन डिजिट का नंबर। वो तीन डिजिट का नंबर तीन से डिविजिबल है। और अगर आप ओरिजिनल नंबर जो सात डिजिट का है उसमें से पांच डिजिट राइट से डिलीट कर लें तो नंबर कितने डिजिट का बचेगा, दो डिजिट का। और वो दो डिजिट का जो नंबर है वो डिविजिबल बाय टू है, ठीक। ये तो कंडीशन दी हुई है। अब इसके आधार पर आपसे ये पूछा है कि what is the possible value for the sum of middle three digits of the number. जो बीच के तीन डिजिट्स हैं उनका पॉसिबल सम क्या हो सकता है, ठीक। क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन को जो है मैं थोड़ा सा मतलब टफ क्वेश्चन में मानूंगा, क्योंकि एग्जाम में, एग्जाम में एक तो वहां पर प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, है ना, तो इस तरीके का जो लंबा क्वेश्चन है वो कर पाना थोड़ा सा मैं कहूँगा कि डिफिकल्ट है। हालांकि क्वेश्चन थोड़ा एनालिटिकल है, आपको इसमें कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं करनी है, लेकिन देखिए कैसे कर सकते हैं। सात डिजिट का नंबर है तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ठीक। अब देखिए पहले क्या कहता है कि पूरा का पूरा नंबर जो है वो नौ से डिविजिबल है, सही बात है। अब नौ से डिविजिबल, अभी देखिए इस क्वेश्चन में आपका जो नंबर सिस्टम में डिविजिबिलिटी रूल्स होते हैं वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। अगर आपने पढ़ा है, आपको पता है, याद है तो बहुत अच्छी बात है कि टू से डिविजिबल नंबर कब होता है, थ्री से कब होता है, फोर से कब होता है, फाइव की क्या कंडीशन है, सिक्स की कंडीशन क्या है, ठीक है, ये सब आपको पता होना चाहिए। अगर पता है तो बहुत अच्छी बात, नहीं पता तो इसी चैनल पर हम लोगों ने लास्ट ईयर एक वीडियो सीरीज ली थी पूरी की पूरी, जिसमें हमने पूरा रीजनिंग और क्वांट सी सेट का आपको पढ़ाया था चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज। तो उसमें नंबर सिस्टम के दो videos हैं, उसमें से पहला वाला जो वीडियो है वो आप लोग देख लीजिएगा, वहां पर हमने सारे के सारे नंबर्स का जो डिविजिबिलिटी रूल है वो डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, मैं फिर भी यहाँ पर जिनकी ज़रूरत है, जो जो यहाँ पर पूछे हैं वो आपको ज़रूर बताऊंगा। सबसे पहले ये कह रहा है कि पूरा का पूरा नंबर नौ से डिविजिबल है। तो नौ से डिविजिबिलिटी का मतलब होता है कोई भी नंबर, कोई भी कितनी भी बड़ी संख्या हो, वो नौ से डिवाइड कब होती है? जब sum of digits is divisible by nine. ठीक है, अब यहां पर आप पहली बात तो यह है कि ये जितने भी आपको नंबर दिए हुए हैं कि जिन नंबरों से मिलके ये आईडी कार्ड का नंबर बना है, आप इनको पहले जोड़ के देख लीजिए ये कितना आ रहा है। ठीक है, आप इनको अगर सबको सम करेंगे तो you will get three six thirty six. ठीक, छत्तीस नंबर आएगा। तो छत्तीस आपको पता है, थर्टी सिक्स आपको पता है कि नौ से डिविजिबल है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब कौन सी पोजीशन पे अभी क्या आएगा वो हमें नहीं पता, वही हमें निकालना है। ठीक है, अब देखिए इसके बाद ये कह रहा है कि हम लास्ट से एक डिजिट को अगर करते हैं डिलीट, ये वाली डिजिट हमने कर दी डिलीट, ठीक, बचे हमारे पास ये बाकी पांच डिजिट, छह डिजिट। इन छह डिजिट का जो नंबर है वो डिविजिबल है सिक्स से। ठीक, अब सिक्स से नंबर डिविजिबल कब होता है? छह से नंबर डिविजिबल तब होता है जब वो नंबर दो से भी डिवाइड हो रहा हो और कितने से डिवाइड हो रहा हो, तीन से भी। ठीक है, छह से डिविजिबिलिटी की कंडीशन यही होती है, डिविजिबिलिटी की कंडीशन बाय सिक्स, कि अगर वो डिविजिबल हो बाय टू एंड दोनों से होना चाहिए, ठीक है, दो से भी और तीन से भी, तब हम कहते हैं किसी भी नंबर को कि वो छह से डिविजिबल है। ठीक हो गया। अब दो से डिविजिबिलिटी का मतलब आपको पता है, दो से डिविजिबिलिटी का मतलब क्या होता है कि जो हमारी पहली डिजिट है, ठीक है, जिसको हम लोग वंस डिजिट बोलते हैं, वंस टेंस हंड्रेड बोलते हैं ना, तो वंस डिजिट जो है वो ऑड होनी चाहिए, सॉरी इवन होनी चाहिए, तभी उस नंबर को हम टू से डिविजिबल मानेंगे। ठीक है, ये डिजिट जो है वो ऑड होनी चाहिए, इवन होनी चाहिए, सॉरी बार बार ऑड निकल रहा है मुंह से, इवन होनी चाहिए। अब यहां पर देखिए जो आपको ये सात डिजिट दिए गए हैं जो यूज करने हैं, उसमें से इवन डिजिट्स कौन कौन सी हैं? एक तो दो इवन है, एक चार इवन है और एक आठ इवन है। ठीक है, यानी कि इस पोजीशन पर, ये वाली जो पोजीशन है, ठीक है, आप चाहे लेफ्ट से ले तो सिक्स्थ, राइट से ले तो सेकंड, ये जो पोजीशन है यहां पर आपका इवन नंबर आ सकता है। ठीक है, या तो टू आ सकता है, या फोर आ सकता है, या फिर एट आ सकता है। इसके अलावा यहां पर और कुछ नहीं आ सकता, क्योंकि और डिजिट जो बाकी है जैसे वन है, फाइव है, सेवन है, नाइन है, वो यहां पर नहीं आ सकता, क्योंकि अगर वो यहां पर आएगा तो क्या होगा, फिर वो नंबर टू से डिविजिबल नहीं होगा, और टू से डिविजिबल नहीं होगा तो सिक्स से भी नहीं होगा। ठीक, बात खत्म हो गई। चलिए आगे बढ़िए।
आपने एक और डिजिट डिलीट कर दी, यहाँ से ये वाली भी डिलीट हो गई। अब बचे पाँच डिजिट। अब ये नंबर जो है वो पाँच से डिविजिबल है, तो ये तो बहुत आसान है कि पाँच से अगर कोई नंबर डिविजिबल होता है तो उसकी जो वंस डिजिट है वो क्या हो सकती है, या तो जीरो या फिर फाइव। अब यहाँ पर जीरो तो है नहीं यूज करने के लिए, फाइव है, तो यानी कि इस डिजिट पर, इस प्लेस पर हमें क्लियरली पता है कि फाइव आएगा, ये तो हमें पता है, ठीक है, कि इस डिजिट पर या इस प्लेस पर क्या आएगा, फाइव आएगा, ये हमें क्लियरली पता लग गया, ठीक। अब इसके बाद आगे चलिए, अब आपने तीन डिजिट डिलीट कर दी, अब आपके पास ये चार डिजिट बची हैं। ये चार डिजिट का जो नंबर होगा वो चार से डिविजिबल होगा, ठीक है। अब चार से डिविजिबिलिटी का रूल क्या कहता है, डिविजिबिलिटी बाय फोर का रूल ये कहता है कि जो लास्ट टू डिजिट है किसी भी नंबर की, जो लास्ट टू डिजिट है वो क्या होनी चाहिए, divisible by, divisible by four, ठीक है। यानी कि अगर ये चार डिजिट का नंबर है तो जो इसकी लास्ट की टू डिजिट है, ये लास्ट की जो दो डिजिट है, ये चार से डिविजिबल होनी चाहिए, ठीक है। चार से डिविजिबल हो सकती है कैसे, देखिए पांच तो यहां पर आ गया, ठीक। अब देखिए लास्ट में दो डिजिट डिविजिबल अगर आपको बनानी है तो यहां पर आप वन टू ले सकते हैं, ठीक है, वन फोर ले सकते हैं, नहीं वन फोर तो डिविजिबल नहीं होता है ना, तो वन टू आप यहां पर ले सकते हैं, मतलब यहां पर आपका नंबर वन और टू आ सकता है, ये पॉसिबिलिटी है। वन और फोर आ सकता है, नहीं वन और फाइव तो वैसे ही नहीं आ सकता, फाइव को तो मैं कहूंगा यहां से काट ही दीजिए क्योंकि फाइव तो हमने पहले ही ले लिया। वन सेवन आ नहीं सकता, वन एट आ नहीं सकता, वन नाइन आ नहीं सकता, ठीक। इसके बाद टू से लेना शुरू करें तो टू से या तो टू वन तो आ नहीं सकता, टू टू रिपीटिशन तो होगा नहीं क्योंकि लिखा हुआ है, ठीक है ना, यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेटर रिप्रेजेंट डिस्टिंक्ट डिजिट्स, तो रिपीटिशन का तो मतलब है नहीं, तो टू फोर आ सकता है यहाँ पर, यानी कि जैसे वन और टू आ गया, वन और टू आ सकता है तो टू और फोर भी आ सकता है, ठीक है, टू और फोर आ सकता है, बाकी टू के साथ और भी आ सकता है, टू के साथ अगर आप लेंगे तो एट भी आ सकता है, क्योंकि टू एट यानी कि ट्वेंटी एट और twenty eight is divisible by four, तो ट्वेंटी एट आ सकता है, ठीक है। उसके बाद फोर से अगर आप लेंगे तो फोर्टी वन नहीं, फोर्टी टू भी नहीं, क्योंकि forty two is again not divisible by four, forty eight आ सकता है, ठीक। बाकी फाइव से तो लेना नहीं है, सेवन से अगर आप लेंगे तो सेवन टू आ सकता है, seventy two is again divisible by four, ठीक है। Seventy eight, seventy eight is divisible by four, no बिल्कुल भी नहीं, सेवेंटी फोर डिविजिबल नहीं होता। एट्टी से लेंगे तो एट्टी नहीं आ सकता, मतलब एट्टी वन नहीं आ सकता, एट्टी टू नहीं आ सकता है, एट्टी फोर लेकिन आ सकता है, ठीक है। और नाइन्टी से अगर आप लेंगे, नाइन्टी से अगर आप नंबर लेना चाहें तो नाइन्टी टू आ सकता है, ठीक है, नाइन्टी टू यहां पर आ सकता है, नाइन्टी एट नहीं आ सकता, ninety six is divisible by four, ninety eight is not divisible by four, ठीक। अब देखिए इसके बाद आगे अगर हम लोग चलें ठीक है, अब आगे क्या कह रहा है कि एक डिजिट को आप और हटा दीजिए, मतलब अभी तो हमें यहाँ पर नहीं पता लगी कंडीशन की क्या बन रही है। अगर हम एक और डिजिट को हटा दें तो बचे हमारे पास तीन डिजिट। इन तीन डिजिट का जो नंबर है वो तीन से डिविजिबल है। तीन से डिविजिबल का मतलब क्या होता है कि जो सम ऑफ डिजिट्स है that should be divisible by, sum of digit should be divisible by three. ठीक, अब देखिए, अच्छा एक चीज मैं आपको यहां पर अगर पहले थोड़ा सा और बता दूं, वो ये है कि मैंने बताया था कि इस वाले डिजिट का जो नंबर है, मतलब ये जो छह डिजिट का नंबर है, ये तीन से और दो से दोनों से डिविजिबल होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये पूरा का पूरा जो छह डिजिट का नंबर है ये छह से डिविजिबल है। ठीक है, तो दो की डिविजिबिलिटी के लिए तो मैंने आपको बता दिया कि नंबर यहां पर इवन आना चाहिए। ठीक, लेकिन तीन से डिविजिबिलिटी का मतलब क्या है? तीन से डिविजिबिलिटी का मतलब क्या है कि जो ये छह नंबर का सम होगा, जो छह डिजिट का सम होगा, वो तीन से डिवाइड होना चाहिए। ठीक, अब देखिए ये जो टोटल सात नंबर है, जो सात डिजिट है, उनका सम है थर्टी सिक्स। इसमें से आप क्या चीज डिलीट करें या इसमें से आप यहां पर कौन सा नंबर रखें कि बाकी नंबर जो है वो भी डिविजिबल बाय थ्री बन जाए। देखिए छत्तीस में से आप एक हटाएंगे तो पैंतीस आएगा, नहीं हो सकता क्योंकि thirty five is not divisible by three, thirty four is also not divisible by three, thirty two भी नहीं होगा, ये फाइव तो आ ही नहीं सकता, थर्टी ट्वेंटी नाइन भी नहीं होगा, एट को डिलीट करेंगे ट्वेंटी एट आएगा, वो भी नहीं होगा। थर्टी सिक्स में से आप नाइन डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी सेवन आता है, तो यानी कि twenty seven is again divisible by three. तो इसका मतलब हमें ये चीज क्लियरली पता लग गई कि नाइन नंबर जो है वो हमारा यहां पर आएगा। कैसे पता लगा? क्योंकि ये जो नंबर है, इतना जो नंबर है एक से लेकर छह डिजिट तक का, वो तीन से डिवाइड होना चाहिए। तीन से डिवाइड कब होगा? जब यहां पर जितने भी नंबर आएंगे, जो भी डिजिट आएगी, उस पूरे का सम क्या होगा? तीन का मल्टीपल होगा। ठीक है, वो तीन का मल्टीपल कब हो सकता है? जब यहां पर नौ आएगा, क्योंकि इस पूरे का सम कितना है थर्टी सिक्स, नाइन घटा लीजिए ट्वेंटी सेवन हो गया, twenty seven is again divisible by three, तो ठीक है ये चीज कंडीशन हो गई, तो नौ यहां पर आ गया। तो नौ अगर हमारा वहां पर आ गया तो जो मैंने आपको यहां पर बताया कि यहां पर हम नाइन और टू ले सकते हैं because this number becomes divisible by four, तो ये यहां से हट जाएगी कंडीशन। ठीक है, यहां तक क्लियर? चलो आगे आओ। आगे क्या कहता है, आपने यहां से चार डिजिट डिलीट कर दिए, तीन डिजिट का नंबर जो है वो डिविजिबल बाय थ्री है। ठीक, अब यहां पर जो ये नंबर बन रहा है, this number again become divisible by three. ठीक है, और एक चीज और, दो डिजिट का जो नंबर बनेगा वो डिविजिबल बाय टू है, यानी कि यहां पर आपकी अगेन जो है वो इवन डिजिट आएगी। इवन डिजिट हमारे पास तीन ही है, टू फोर और एट। ठीक है, टू फोर और एट है। अब देखो यहां पर मैंने आपको पॉसिबिलिटी बता दी कि या तो ये नंबर आ सकते हैं, ठीक है, या तो ट्वेल्व आ सकता है या ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी एट, ये यहां पर टू फोर एट आ सकता है, यहां पर फाइव पहले ही आ चुका है, यहां पर आपका नंबर टू फोर एट आ सकता है, वहां पर नाइन पहले ही आ चुका है। तो यहां पर एक नंबर क्या आएगा वो हमें क्लियरली पता लग गया, यहां पर हमारा नंबर आएगा सेवन। ठीक, सेवन आएगा, ये समझ गए आप। ठीक है, अब देखो यहाँ पर अब आपको जो है वो पॉसिबिलिटीज बनानी पड़ेंगी, कुछ केसेस बनाने पड़ेंगे। कैसे? कि आपको ये लिखा गया है कि ये जो तीन डिजिट का नंबर है ये आपका क्या होना चाहिए, this should be divisible by three. अब थ्री का डिविजिबिलिटी मतलब कि sum should be multiple of three. तो यानी कि यहाँ पर अगर मैं सेवन टू वन लेता हूं, सपोज करो सेवन टू वन लेता हूं, मैं मैं कह रहा हूं कि सेवन टू वन, ठीक है, सेवन टू वन तो मैं ले नहीं सकता वैसे, पूछो क्यों, क्योंकि सेवन टू वन अगर मैं लूंगा तो मेरे पास यहां पर तो वन के साथ टू ही आना है, तो मैं यहां पर सेवन फोर वन ले सकता हूं, ठीक है, टू नहीं ले सकता मैं, इसके साथ टू नहीं ले सकता। समझ रहे हो बात मैं क्या बोल रहा हूं? अगर मैं यहां पर कहता हूं कि मैं ट्वेल्व ले रहा हूं, ठीक है, अगर मैं यहां पर नंबर ट्वेल्व लेता हूं तो यहां पर मैं टू नहीं ले सकता क्योंकि फिर टू और टू रिपीट हो जाएगा, दैट इज नॉट पॉसिबल, ठीक है। अगर मैं मान लो कि यहां पर एट लेता हूं और यहां पर टू लेता हूं, यहां पर फोर लेता हूं, फिर भी कंडीशन नहीं बैठेगी। क्यों? क्योंकि यहां पर मुझे इवन डिजिट चाहिए इन दोनों जगह, तो मेरे पास जो वन की पॉसिबिलिटी है वो सिर्फ यहीं पर आएगी। ये चीज मुझे पता लग गई, देखो अब कैसे पता लग गई, यहां पर मेरा वन नहीं आ सकता, यहां पर भी मेरा वन नहीं आ सकता, तो वन मेरा कहां पर आएगा, वो वन मेरा यहीं पर आ सकता है, तो मेरा वन यहां पर आ गया, मुझे पता लग गया मेरा काम हो गया। वन मेरा अगर यहां पर आ रहा है तो वन के साथ मेरा कॉम्बिनेशन सिर्फ यही बन रहा था, ये टू बन गया, ठीक, ट्वेल्व लास्ट टू डिजिट्स फोर से डिविजिबल है, ठीक है। अब ये अगर टू बन रहा है, वन टू बन रहा है, तो ये तीन डिजिट का सम थ्री का मल्टीपल होना चाहिए। टू तो वैसे भी यहां से नहीं आ सकता क्योंकि टू तो यहां पर आ गया है। अब फोर क्या आ सकता है, seven plus four is eleven, eleven plus one is twelve, ठीक है, तीन से मल्टीपल है। Seven plus eight fifteen plus one sixteen, तीन से डिविजिबल है नहीं, तो यानी कि यहां पर भी मुझे पता लग गया कि मेरा फोर आएगा, तो seven four one two five और यहां पर बचा नंबर एट, तो ये मेरा जो है आईडी कार्ड का नंबर होगा seven four one two five eight nine. अब मुझसे पूछा क्या था, मुझसे पूछा था मिडिल थ्री डिजिट्स का सम, तो मिडिल थ्री डिजिट मतलब सात डिजिट का नंबर है, दो डिजिट यहां से हटा दीजिए, दो डिजिट यहां से हटा दीजिए, बाकी बची बीच की ये तीन डिजिट, तो तीन डिजिट का सम क्या है, one plus two plus five, यानी कि आंसर इज एट, ठीक है, answer is eight, option A, ठीक है। आई होप क्लियर है बात। थोड़ा सा क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बताया, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, लेकिन इस तरीके से अगर आप थोड़ा सा अपना ध्यान लगा के करते हैं तो हो सकता है क्वेश्चन, ठीक। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दो फ्रेंड्स हैं एक्स और वाई, वो चलना शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन आसान है और ये क्वेश्चन बेसिकली आपका जो डिस्टेंस एंड डायरेक्शन होता है उसका क्वेश्चन है कि दो फ्रेंड्स हैं एक्स और वाई, वो चलना शुरू करते हैं और 50 मीटर तक एक साथ चलते हैं, ठीक है, मतलब किसी पॉइंट से चलना शुरू करते हैं। सपोज कर लीजिए मैं ये एक पॉइंट लेता हूं, दिस इज स्टार्टिंग पॉइंट, यहां से वो दोनों चलना शुरू करते हैं और एक दूरी तक चलते हैं साथ, यानी कि सपोज कर लीजिए यहां तक, ये डिस्टेंस है 50 मीटर्स, ठीक।
इसके बाद एक पॉइंट पर पहुँचते हैं, एक्स जो है वो अपने राइट टर्न करता है और 60 मीटर चलता है, ठीक। अब देखिए वो लोग ऐसे जा रहे हैं, आप मेरी डायरेक्शन देखिएगा आपको समझ में आएगा, वो लोग ऐसे जा रहे हैं, ठीक है, दोनों का मुंह इस तरफ है। अब उनका ये राइट होगा, this will be the right side, this will be the left side. तो एक्स जो है वो राइट को टर्न हुआ, यानी कि एक्स जो है वो ऐसे टर्न हो गया और इस तरफ को जाने लगा। अब आपको ये लोग वीडियो, आप इसको मतलब देखिएगा, एनालाइज कीजिएगा, ये आपको वीडियो में उल्टा दिखेगा, ठीक है ना, लेकिन आप समझिएगा। तो ये राइट हो गया, तो एक्स जो है वो इधर पहुंच गया, कितना, 60 मीटर, ठीक है, यहां पर एक्स पहुंच चुका है। और वाई जो है वो अपने लेफ्ट टर्न करके 40 मीटर चलता है, यानी कि वाई जो है वो यहां पहुंच गया है 40 मीटर। इसके बाद एक्स जो है, अब एक्स जो है वो इस डायरेक्शन में जा रहा था, यहां पहुंच गया। अब उसका लेफ्ट इस तरफ होगा, राइट इस तरफ होगा, ठीक है, तो लेफ्ट इस तरफ, राइट इस तरफ, तो यानी कि वो लेफ्ट जाएगा यहां, और कितना चल रहा है left, X turns left and moves 50 metre, तो एक्स जो है वो यहां पर पहुंच गया फाइनली। और वाई जो है वो ऐसे जा रहा था, वो टर्न कर रहा है अपने राइट, तो उसका राइट इस तरफ, लेफ्ट इस तरफ, तो लेफ्ट वो राइट मूव करा, यहां पहुंच गया, और कितना चला, 50 मीटर, ठीक। उसके बाद ये भी रुक गया। अब दोनों जो दोस्त हैं वो एक दूसरे से कितनी दूरी पर है, यानी कि आपको ये वाली डिस्टेंस निकालनी है। बहुत आसान क्वेश्चन था। ये डिस्टेंस बराबर कितनी होगी, ये अगर 40 है तो ये भी 40 होगी, ये अगर 60 है तो ये भी 60 होगी, तो दोनों का सम, यानी कि अब वो एक दूसरे से कितनी दूरी पर है, अब वो एक दूसरे से 100 मीटर की दूरी पर है, ठीक। आंसर क्या बना, ऑप्शन ए, ठीक है। आसान क्वेश्चन था डिस्टेंस डायरेक्शन का, ये बहुत आसान क्वेश्चन था, ये वहां पर एग्जाम में हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए ये एक और थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन आया, ये क्या कहता है, on which date of June 2019 among the following is a Sunday, यानी कि यहां पर चार तारीख दी हुई है, 4 5 6 7, इनमें से जून 2099 में किस दिन संडे पड़ेगा। अब जो कैलेंडर वाले क्वेश्चंस होते हैं ना, इसमें दो तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं। एक तो ये बनता है कि आपको कोई एक रेफरेंस डेट दे दी जाए, उस दिन बता दिया जाए कि उस दिन हफ्ते का ये दिन है, और फिर उसके आधार पर आप आगे निकालिए, या फिर आपको सिंपली ऐसे ही उठा के दे दिया जाएगा कि कोई भी एक दिन, ठीक है, चाहे वो पास्ट का हो चाहे वो फ्यूचर का हो, कि उस दिन कौन सा दिन है, ये आपको बताना है। अब देखिए इस तरीके के क्वेश्चंस को मैं बड़े ही सिंपल तरीके से हम लोग करते हैं, है ना। हम लोगों ने अपनी सीरीज में भी इसको ऐसे ही किया है। हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले कोई भी एक दिन पकड़ लेंगे, ठीक है, और उस दिन पर हमें जो है वो ऑड डेज निकालने हैं। मतलब सिंपली कैलेंडर के क्वेश्चंस में एक ही कंसेप्ट होता है ऑड डेज निकालने का। अब देखिए सबसे पहले अगर मैं यहां पर बात करूं तो अगर हम बात करें एक जनवरी 2001 की, कि 1 जनवरी 2001 को कौन सा डे होगा, ठीक, कोई भी आप दिन चुन सकते हैं, मतलब कोई भी डेट चूज कर सकते हैं जिसके हिसाब से आप निकालना चाहें, ठीक है। मैं 1 जनवरी 2001 लेता हूं। तो आपको ये चीज़ पता है कि शुरुआत से लेकर, ठीक है, मतलब जब से भी डेट चालू हुई, शुरुआत से लेकर 1600 तक कोई भी ऑड डेज नहीं होते, जीरो ऑड डेज। अच्छा, ऑड डेज होते क्या हैं ये I hope आप लोगों को पता होगा। ऑड डेज का मतलब होता है जैसे एक साल होता है, एक नॉर्मल ईयर होता है। मैं थोड़ा सा अगर आपको यहाँ पर कंसेप्ट बता दूं, वैसे आप लोगों को पता होगा कि अगर कोई नॉर्मल ईयर होता है उसमें नंबर ऑफ डेज कितने होते हैं, 365, 365 दिन। अब 365 को, 365 को जब आप डिवाइड करते हैं 7 से, ठीक है, 7 से आप डिवाइड करते हैं तो ये कितना आता है, 52 डेज, सॉरी 52 वीक्स। बावन तो ये आपका पूरा डिवाइड होगा, प्लस इसमें एक दिन जो है वो बच जाएगा, ठीक है। तो यही जो एक दिन बचता है इसको हम क्या बोलते हैं, this is known as odd day, ठीक है। नॉर्मल ईयर में ये होता है। अगर हम इसी को जो है वो लीप ईयर बना दें, मतलब जो लीप ईयर हर 4 साल के बाद आता है उसमें 366 डेज होते हैं, ठीक है। तो 366 को अगर आप 7 से डिवाइड करते हैं तो कितना आएगा, 52 वीक्स तो टोटल आ जाएगा, प्लस 2 दिन आपके बच जाएंगे। और यही जो 2 दिन होते हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, ऑड डेज। यानी कि यहां से हमें एक कंसेप्ट पता लग गया कि जो नॉर्मल ईयर होता है उसमें एक ऑड डे होता है और जो लीप ईयर होता है उसमें 2 ऑड डेज होते हैं, ठीक, ये बात आप समझ गए। चलिए आगे आप देखते हैं इसमें हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। मैं इसको फिलहाल रब नहीं करूंगा, सो that कि अगर आपको जो है वो चाहिए हो इसको तो वो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया कि हम 1 जनवरी 2001 को कंसिडर करेंगे, ठीक है। जो 1 जनवरी 2001 की डेट हम पहले निकालेंगे। अब इसमें देखिए सिंपली सी बात है कि 0 से लेकर 1600 तक कोई भी ऑड डेज नहीं होगा, 0 ऑड डेज, ठीक है। इसके बाद 1601 से लेकर 2000 सन तक अगर हम चलेंगे तो यहां पर भी कोई ऑड डेज नहीं होगा, क्योंकि ये सारे ईयर जो है वो कैसे होंगे, मतलब वो सारा 400 में आपको पता है कि कोई भी ऑड ईयर नहीं बनता है, मतलब 400 के मल्टीपल में, ठीक है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर 1 जनवरी लिया है, क्योंकि 1 जनवरी 2001 को अगर हम कंसिडर करेंगे तो सिर्फ एक डे आएगा, यानी कि one odd day, and that one odd day, इस वन ऑड डे का मतलब क्या होता है, एक ऑड डे। अगर आपको टेबल पता है, मैं फिर आपके लिए यहाँ पर बना देता हूँ, 0 1 2 3 4 5 और 6, 7 ऑड डेज नहीं हो सकते, 0 से लेकर 6 तक होते हैं। अगर आपका क्वेश्चन में आंसर में 0 ऑड डेज आ रहे हैं तो संडे होता है, अगर एक ऑड डे आ रहा है तो मंडे होता है, दो ऑड डे आ रहे हैं तो ट्यूसडे होता है, तीन आ रहे होते हैं तो वेडनेसडे होता है, चार आते हैं तो थर्सडे होता है, पाँच आते हैं तो फ्राइडे होता है और छः आते हैं तो सैटरडे होता है। ठीक, अब यहाँ पर कितना आ रहा है ऑड डे, 1 जनवरी 2001 को एक, यानी कि 1 जनवरी 2001 को हमें पता लग गया कि इस दिन क्या होगा, मंडे होगा। ठीक है, चाहेंगे तो कैलेंडर में मैं आपको चेक करके दिखा दूंगा अभी, फिलहाल 1 जनवरी 2001 को मंडे होगा, पता लग गया। ठीक है, अब हमें क्या करना है, मैं इस पार्ट को रब करता हूं। ठीक है, 1 जनवरी 2001 को मंडे पता लग गया। अब हमें 1 जनवरी 2001 से लेकर अपना कैलकुलेशन कहां तक करना है, 1 जून 2099 तक, क्योंकि हमें जून 99 का निकालना है, है ना, हमें जून 99 में निकालना है, जून 2019 में। तो हम 1 जून को देख लेते हैं, 1 जून 2019 को कौन सा दिन है, उसके हिसाब से नेक्स्ट संडे कब आएगा वो पता लग जाएगा। अब देखिए, 1 जून तक निकालने के लिए 2019 में बीच में हमारे 2001 से लेकर 2098 तक, 2098 तक टोटल ईयर्स कितने होंगे, 98 ईयर्स। अब इस 98 ईयर्स में से कुछ ईयर्स जो है वो नॉर्मल ईयर होंगे, है ना, हर 4 साल के बाद एक लीप ईयर आता है, मतलब 3 नॉर्मल ईयर फिर एक लीप ईयर, फिर 3 नॉर्मल ईयर फिर एक लीप ईयर, ऐसे चलेगा। तो आपको इसको लीप ईयर अगर इसमें से निकालने हैं तो क्या कीजिएगा कि इसको सिंपली आप 4 से डिवाइड कीजिएगा। ठीक है, 98 डिवाइडेड बाय 4 कितना आएगा, जितना भी आपका होल नंबर आएगा, मतलब जिससे ये कंप्लीटली डिवाइड होगा, 24 आएगा। ठीक है, और 2 दिन बच जाएंगे क्योंकि 24 इंटू 4 इज 96, 24 2 बाई 4 आएगा। तो ये जो होल नंबर आएगा वही आपके नंबर ऑफ लीप ईयर्स होते हैं। तो 24 आपके लीप ईयर्स हो गए। ठीक है, और 98 में से 24 माइनस कर लीजिए, 74 आपके ऑर्डिनरी ईयर्स होंगे इन 98 सालों में। ये 98 साल कौन से हैं, 2001 से लेकर 2098 तक। ठीक, अब आपको मैंने कंसेप्ट बता दिया है कि एक लीप ईयर में 2 ऑड डेज होते हैं, तो 24 लीप ईयर में कितने ऑड डेज होंगे, 24 मल्टीप्लाइड बाई टू यानी कि 48। और मैंने आपको क्या बताया कि ऑड डेज आपके जीरो से लेकर छह तक हो सकते हैं। वो कैसे होते हैं वो भी आपको पता होंगे। 48 को आप सेवन से डिवाइड कीजिए, जितना आपका होल नंबर आता है 48 सेवन सिक्स आ फोर्टी एट, ठीक है, सेवन सिक्स आ फोर्टी एट, जो रिमाइंडर बचता है, यहाँ पर बेसिकली रिमाइंडर निकाला जाता है, जो रिमाइंडर बचता है वो ऑड डेज होते हैं। तो पूरे तो जैसे थ्री सिक्सटी फाइव को हमने सात से डिवाइड किया था तो बावन हफ्ते और एक ऑड डे आया था। सिमिलरली 48 को आप सेवन से डिवाइड करेंगे तो सेवन सिक्स आ फोर्टी टू, बचा कितना सिक्स, तो सिक्स ऑड डेज आएंगे यहां पर, ठीक। सिमिलरली 74 ऑर्डिनरी ईयर्स हैं तो उसमें multiplied by one odd day, क्योंकि हर ऑर्डिनरी ईयर में सिर्फ एक ऑड डे होता है, ठीक है। तो ये टोटल कितने ऑड डेज हो जाएंगे 74, और 74 को फिर आप 7 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, सेवन टेन जा सेवेंटी, बचा चार, तो चार ऑड डे आ गए, ठीक। अब आप इसको फिर से टोटल निकालिए, चार यहाँ है, छह यहाँ है, टोटल कितना हो गया दस, ठीक है, दस हो गया। अब उस दस को आप सात से डिवाइड कीजिए तो सेवन वन जा सेवन, बचा तीन, तो यहां से आपके जो है वो तीन ऑड डे आ गए। यानी कि तीन ऑड डे का मतलब क्या है, तीन ऑड डे हो गई है दो हजार अट्ठानवे तक। लेकिन इसके बाद जो तीन ऑड डे आएंगे ये आपका इकतीस दिसंबर दो हजार अट्ठानबे का आएगा। मैं फिलहाल आगे चलूंगा, मुझे अट्ठानबे से मतलब नहीं है, मुझे निन्यानवे से मतलब है और उसके भी जून से मतलब है, तो मैं और आगे चलूंगा। मैं फिलहाल ये काउंट करके रखता हूं कि यहां से यहां तक में मेरे पास तीन ऑड डेज है, ठीक है। अब उसके बाद एक जनवरी दो हजार निन्यानवे से लेकर एक जून दो हजार निन्यानवे तक मैं चलूंगा। तो जनवरी से निन्यानवे तक, मतलब जनवरी अगर आप साल में चलते हैं विद इन एन ईयर, तो आपको चलने का तरीका पता होगा, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और जून, ठीक। अब मार्च जो जनवरी का महीना होता है, जनवरी में कितने ऑड डेज होते हैं, जनवरी में total number of days thirty one, thirty one divided by seven twenty eight पूरा जाएगा, रिमाइंडर बचता है थ्री, तो तीन ऑड डे होंगे। फरवरी में जो है वो या तो जीरो ऑड डेज होते हैं या वन ऑड डे होता है, डिपेंडिंग अपॉन कि वो लीप ईयर है या नॉर्मल ईयर है। लेकिन ट्वेंटी नाइनटीन कैसा, सॉरी ट्वेंटी नाइनटी नाइन कैसा ईयर है, twenty ninety nine is a ordinary year, तो इसमें number of odd days in February कितने होंगे, अट्ठाईस ही होंगे, मतलब टोटल डेज अट्ठाईस होंगे, तो ऑर्डिनरी डेज मतलब ऑड डेज जीरो, ठीक, क्योंकि twenty seven, twenty eight divided by seven is four, पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, रिमाइंडर कुछ आएगा नहीं। मार्च में जो है वो हर साल कितने दिन होते हैं, इकतीस, तो फिर से तीन ऑड डेज। अप्रैल में तीस दिन होते हैं, तीस डिवाइडेड बाय सात, रिमाइंडर आएगा दो, दो ऑड डेज। मई में आपके तीन ऑड डेज। अब जून, अब जून का देखिए मैं सिर्फ पहली तारीख पर कंसिडर कर रहा हूं, I am considering on first of June, तो जून का मैं इसलिए एक ही दिन लूंगा। मैं यहां से पता लगा रहा हूं कि एक जून उन्नीस दो हजार निन्यानवे को कौन सी तारीख है। तो total number of odd days मेरे यहां पर कितने बने, जोड़ लीजिए, Three plus one four, four plus two six, six plus three nine, nine plus three twelve, twelve बने। ट्वेल्व को अगेन डिवाइड करूंगा सेवन से, तो सेवन वन जा सेवन, रिमाइंडर इज फाइव, तो फाइव रिमाइंडर बच गया, यानी कि फाइव ऑड डेज। ठीक है, अब देखो पांच ऑड डेज मेरे यहां थे, तीन ऑड डेज मेरे यहां थे, ठीक है, पांच ऑड डेज यहां थे, तीन ऑड डेज यहां थे, तो कितने दिन हो गए टोटल, कितने दिन हो गए? आठ दिन। अब आठ दिन अगर मेरे हो रहे हैं तो टोटल ऑड डेज हो गए एट, और एट को मैं अगेन डिवाइड बाय सेवन करूंगा तो I will get one, one odd day. तो इससे क्या है, मुझे क्या पता लग गया, इससे मुझे ये पता लग गया कि एक जून दो हज़ार निन्यानवे को, एक जून दो हज़ार निन्यानवे को number of odd days is one, और वन ऑड डे में मैंने आपको बताया कि क्या दिन बनता है, मंडे। ठीक है, तो यहां पर यानी कि क्या दिन होगा, this day will be a Monday. ठीक, समझ गए। अब देखो वापस से पीछे आओ, अगर आपका एक जून को, एक जून दो हज़ार निन्यानवे को अगर मंडे है तो संडे कब आएगा? दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। ये मंडे है, ये ट्यूसडे, ये वेडनेसडे, ये थर्सडे, ये फ्राइडे, ये सैटरडे और ये संडे। तो आंसर क्या बनेगा कि इनमें से कौन सी तारीख को जो है दो हज़ार निन्यानवे के जून में संडे है? The answer is option D. ठीक है, अब इसके लिए जो ये आपके कैलेंडर्स वाले क्वेश्चन होते हैं ना, इसके लिए कहीं पर हो सकता है आप लोगों ने पढ़ा हो, कुछ फॉर्मूलेज वगैरह भी यूज किए जाते हैं। ठीक है, बट जनरली मैं फॉर्मूलेज वगैरह यूज नहीं करता हूँ, है ना। और ये तरीका जो है ये बड़ा ही मतलब कंसेप्चुअल तरीका है, अगर इस तरीके से आप करेंगे तो कभी भी गलती नहीं होगी और आपको शुरुआत से लेकर भविष्य में भी कभी तक, अनंत काल तक कोई भी डेट पकड़ा दी जाए, आप उस डेट पर क्या डे होगा ये आराम से निकाल सकते हैं बिना किसी गलती के। और ये जो मैंने आपको स्टेप करके दिखाया है ना, आपको लग रहा होगा कि ये टाइम टेकिंग है, ये टाइम टेकिंग नहीं है, ये बहुत जल्दी होता है। ये क्वेश्चन जो है अगर किसी को चीज़ें पता है तो एग्जाम में ये क्वेश्चन हार्डली दो मिनट में हो जाएगा, मैं बता रहा हूँ गारंटी लेके, इसी, इसी तरीके से दो मिनट में हो जाएगा। ठीक है, मैंने रेफरेंस डेट यहाँ पर लेके चला था मैं, आप रेफरेंस डेट कोई और लेके भी चल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप कहीं की भी कोई भी डेट ट्राई करिए, आपका जवाब यही आएगा कि सात जून दो हज़ार निन्यानवे को संडे होगा डेफिनेटली। और उम्मीद करते हैं कि उस साल दो हज़ार निन्यानवे में सात जून के दिन ही UPSC का प्रीलिम्स का पेपर भी होगा। ठीक है, हम्म, चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, ये क्वेश्चन भी अच्छा है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि a bill of 1840 is to be paid in the denomination of rupees 50, rupees 20 and rupees 10 notes. 50 notes in all are used. और आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दी है। मतलब पहले कह रहा है कि अट्ठारह सौ चालीस रुपए का आपको एक बिल पे करना है और आपके पास तीन ही करेंसी के नोट्स हैं, या तो आपके पास पचास रुपए के नोट हैं, या बीस रुपए के नोट हैं, या दस रुपए के नोट हैं, और टोटल आपके पास जो नोटों की संख्या है वो पचास है। उसके बाद आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दी हैं, आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सी नॉट करेक्ट है। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को आप दो तरीके से कर सकते हैं, मैं आपको दोनों ही तरीके बता दूंगा। ठीक है, अगर किसी को थोड़ा बहुत मैथ्स वगैरह का आइडिया है, इक्वेशंस वगैरह अगर आपको आती है, तो मैं आपको एक तरीका बताऊंगा, दूसरा एक और शॉर्ट तरीका भी है। देखिए, सबसे पहले अगर मैं आपको शॉर्ट तरीके से ही बता देता हूं, ठीक है। देखिए शॉर्ट तरीका क्या है, कभी कभार हो सकता है कि शॉर्ट तरीका काम ना करे, हालांकि यहां पर कर रहा है। देखिए आपसे कह रहा है कि आपके पास तीन डिनोमिनेशन के नोट है, एक है पचास रुपए के नोट, एक है बीस रुपए के नोट और एक है दस रुपए के नोट। ठीक, सपोज कर लीजिए, मैं आपको पहले कन्वेंशनल तरीका बताता हूं जो मैथ्स में होता है। सपोज कर लीजिए पचास रुपए के नोट आपके पास है एक्स, बीस रुपए के नोट आपके पास है वाई और दस रुपए के नोट है आपके पास Z. These are the number of notes. ठीक है, आपको यह बताया गया है कि आपके पास टोटल नोट्स जो है वो पचास है, लेकिन किसके कितने हैं ये नहीं पता। ठीक है, ये पता लग जाएगा तो, तो क्वेश्चन ही नहीं बनेगा, ये आपको पता लग गया। और दूसरी चीज आपको ये कह रहा है कि x plus y plus z is equal to fifty, कि टोटल नोट्स आपके पास कितने हैं पचास। ठीक है, तो एक इक्वेशन तो ये बन गई, और दूसरी इक्वेशन आपकी ये बनेगी कि आपको जो बिल पे करना है that is fifty x plus twenty y plus ten z is equal to eighteen forty. दूसरी इक्वेशन आपकी ये बनेगी ten x plus twenty y plus ten z equal to eighteen forty. ठीक है, अब देखो क्वेश्चन को कैसे करा जाएगा। क्वेश्चन को करा ऐसे जाएगा कि आपको हर स्टेटमेंट में यहां पर दिया हुआ है कि पचास रुपए के आपके पास कितने नोट हैं, वो आपको डेफिनेट बता दिया गया है। यहां पर आपको बता दिया गया है कि बीस रुपए के कितने नोट हैं, और यहां पर आपको बता दिया गया है कि दस रुपए के कितने नोट हैं। ठीक है, यानी कि आपको तीनों इक्वेशन में एक में एक्स की वैल्यू पता है, एक में वाई की वैल्यू पता है, एक में जेड की वैल्यू पता है। ठीक, तो आप क्या कीजिए, आपके पास ये दो इक्वेशंस है, आप इन दोनों इक्वेशंस में पहली स्टेटमेंट के हिसाब से एक्स की वैल्यू रखिए, ठीक है, तो फिर आपकी जो इक्वेशन बनेगी वो वाई और जेड में बनेगी। फिर वाई और जेड को सॉल्व करके देखिए कि क्या फिजिबल आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, फिजिबल आंसर का मतलब क्या है मैं आपको बताता हूं, देखिए मैं करके बताऊंगा तो आप समझ जाएंगे। देखिएगा, पहले वाले इक्वेशन में आपको फिफ्टी रुपीज़ के आपके पास पच्चीस नोट्स हैं, ये दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि एक्स की वैल्यू आपको कितनी दी है, ट्वेंटी फाइव। एक्स की वैल्यू को ट्वेंटी फाइव आप जैसे ही यहाँ पर रखेंगे तो y प्लस जेड कितना आ जाएगा, twenty five. y plus z will be equal to twenty five आ गया, y प्लस जेड बराबर आ गया ट्वेंटी फाइव, ठीक। X की वैल्यू को आप जैसे ही यहाँ पर रखेंगे कितना, ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा बारह सौ पचास, ट्वेल्व फिफ्टी। तो ये वाली इक्वेशन बन जाएगी twenty y plus ten z equal to eighteen forty minus twelve fifty, this will come out to be five ninety, ठीक है। अब इन दोनों इक्वेशंस को आप सॉल्व करके एक्स और जेड की वैल्यू निकाल, सॉरी वाई और जेड की वैल्यू निकाल सकते हैं। सॉल्व करके देख लीजिए, ठीक है। कैसे करेंगे इसको, आप टेन से ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए इस इक्वेशन को, तो क्या बन जाएगी ये twenty y plus twenty z plus twenty five into twenty is five hundred minus minus minus, ठीक है। ये तरीका सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको थोड़ा बहुत मैथ्स के इक्वेशन सॉल्व करना आती है, अगर नहीं आती है तो फिर आप ये नहीं समझ पाएंगे। Twenty y minus twenty y तो ये कैंसिल हो जाएगा, ten twenty z minus ten z is ten z is equal to five hundred minus five ninety is minus ninety, यानी कि यहाँ से आपकी जेड की वैल्यू आ रही है माइनस नाइन, यानी कि आपके पास जेड मतलब दस रुपए के नोट्स कितने हैं, माइनस नाइन। ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता। तो इसका मतलब पहली स्टेटमेंट आपकी गलत है, ठीक। पहली स्टेटमेंट अगर आपकी गलत है, आपसे पूछा क्या है कि कौन कौन सी स्टेटमेंट्स सही नहीं है, यानी कि गलत है, तो आंसर में आपका वन होना चाहिए, तो वन होना चाहिए तो इसका मतलब आपका बी आंसर तो चला गया, ठीक है। इसके बाद आप यही एक्सरसाइज जो मैंने आपको यहां पर करवाई है, आप वो अगली दो इक्वेशन में फिर से, अगले वाले में आपको y की वैल्यू दी है थर्टी फाइव, ठीक है, अगले वाले में आपको y की वैल्यू दी है थर्टी फाइव, y की वैल्यू थर्टी फाइव यहां रखेंगे तो x प्लस z बराबर आ जाएगा फिफ्टीन, ठीक है, और सॉरी थर्टी फाइव, हाँ थर्टी फाइव दी है, और यहां पर आप y की वैल्यू थर्टी फाइव रखेंगे तो फिफ्टी एक्स प्लस थर्टी फाइव यहां रखेंगे तो सेवन हंड्रेड बनेगा, ten z is equal to eleven forty, ठीक है। अब इनको सॉल्व करके देख लीजिए, इसको आप टेन से मल्टीप्लाई कर लीजिए इंटू टेन, तो क्या हो जाएगा ten x minus minus minus, ठीक है, ten x ten z ten z cancel हो जाएगा, minus forty x is equal to one fifty minus eleven forty, this will come out to be minus nine ninety, ठीक है। अब देखो जीरो से जीरो कट गया, माइनस से माइनस कट गया, एक्स की वैल्यू नाइनटी नाइन बाई फोर आ रही है, बट नोट जो है ये बोला गया है एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स की वैल्यू मतलब आपके पास पचास रुपए के कितने नोट है, तो क्या पचास रुपए के नोट नाइनटी नाइन बाई फोर हो सकते हैं? है नाइनटी नाइन बाई फोर तो नहीं हो सकते ना, टुकड़े में कैसे होगा नोट, पूरा ही होगा, साबुत होगा, तो ये भी गलत है, यानी कि दूसरी स्टेटमेंट भी आपकी गलत है, ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट भी आपकी अगर गलत है तो इसका मतलब आंसर में आपका ये भी नहीं है, ठीक है, अब आपको बस यही चेक करना है कि क्या तीसरी गलत है या नहीं है। अगर तीसरी गलत है तो आंसर आपका डी है, अगर तीसरी गलत नहीं है तो आंसर आपका ए है। आप तीसरी को भी चेक करके देखिएगा, जेड की जगह आप ट्वेंटी रखेंगे, सॉल्व करके देखिएगा आंसर क्या आएगा, वो भी स्टेटमेंट आपकी सही नहीं बनेगी। ठीक है, तो इस वाले क्वेश्चन का जो जवाब है वो ऑप्शन डी है। That is all three equations are या all three statements are not या all three statements are not correct. ठीक है, एक तरीका तो ये है। अब मैं आपको इसका एक शॉर्ट तरीका ही बताता हूँ, हालाँकि वो शॉर्ट तरीका हर जगह काम करे या नहीं करे मैं नहीं कह सकता, बट फिलहाल यहाँ पर काम कर जाएगा इस क्वेश्चन में। मैं आपको करके दिखाता हूँ, देखिएगा देखिएगा क्या लिखा है। आपको अट्ठारह सौ चालीस रुपए का बिल पे करना है, है ना। और पहली वाली क्वेश्चन में आपसे ये कह रहा है कि आपके पास पचास रुपए के पच्चीस नोट हैं, तो पचास रुपए के पच्चीस नोट आपने ये सारे के सारे यूज कर लिए, ठीक है, तो ये बन गया ट्वेल्व फिफ्टी। और बाकी जो है, बाकी का जो बिल बच रहा है वो आपको पे करना है दस रुपए और बीस रुपए के नोट में। तो बारह सौ पचास तो आपने पचास रुपए के नोट से पे कर दिया, अब बाकी रिमेनिंग कितना बचा, fifteen, twelve forty minus eighteen forty minus twelve fifty, कितना बचा, फाइव नाइन्टी। अब ये फाइव नाइन्टी रुपीज़ का जो बिल है वो आपको पे करना है या तो बीस रुपए में या दस रुपए में, और आपके पच्चीस नोट तो यहाँ पर लग चुके हैं। आपके पास टोटल नोट्स कितने थे, पचास, तो यानी कि अब आपके पास नोट्स कितने बचे, चाहे वो दस के हों चाहे वो बीस के हों, नोट कितने बचे आपके पास, सिर्फ पच्चीस, क्योंकि पच्चीस नोट तो आपके पास पचास के थे। ठीक है, अब आपके पास ये जो पच्चीस रुपए के नोट है इसमें कुछ नोट हो सकता है बीस रुपए के हों, कुछ नोट हो सकता है वो दस रुपए के हों। ठीक है, बिल पे करना है पाँच सौ नब्बे रुपए का। और अगर आप सारे के सारे जो नोट है, अगर मान लीजिए आपके पास सारे के सारे नोट पच्चीस के पच्चीस नोट अगर बीस रुपए के भी है, तब भी वैल्यू कितनी बनेगी, पच्चीस इंटू बीस पाँच सौ रुपए। ठीक है, ये उसकी हाईएस्ट वैल्यू हो सकती है। इन पच्चीस नोट्स की हाईएस्ट वैल्यू कितनी हो सकती है, पाँच सौ रुपए, क्योंकि वो नोट्स या तो दस के हैं या बीस के हैं। अगर मैं मान के चल रहा हूँ सारे के सारे अगर बीस के भी हैं तो भी वैल्यू हाईएस्ट कितनी बनेगी, पाँच सौ रुपए। बिल आपको कितना पे करना है, पाँच सौ नब्बे रुपए। तो क्या आप कर पाएँगे, नहीं। तो पहली स्टेटमेंट इस हिसाब से गलत हो जाती है। सिमिलरली आप दूसरी स्टेटमेंट चेक कर लीजिए, मैं आपको दूसरी चेक करके दिखाता हूँ, तीसरी आप लोग खुद कर लीजिएगा। ठीक है, दूसरी चेक करके दिखाता हूँ। दूसरी वाली के लिए भी कंडीशन तो वही है, अट्ठारह सौ चालीस रुपए का बिल पे करना है, टोटल नोट्स पचास है। ठीक है, बीस रुपए के पैंतीस नोट हैं तो बीस रुपए के पैंतीस नोट थर्टी फाइव इंटू ट्वेंटी, यानी कि सात सौ रुपये का बिल तो आपने पे कर दिया बीस रुपए के नोट से। बीस रुपए, हाँ बीस रुपए के नोट से। नोट कितने यूज हो गए? पैंतीस। अब आपके पास टोटल नोट थे पचास, तो नोट कितने बचे? पंद्रह। अब उन पंद्रह नोट्स में से या तो नोट पचास के हैं या नोट दस के हैं, दो ही चीज हो सकती है। ठीक है, बिल अभी भी कितना बचा हुआ है? बिल अभी भी कितना बचा हुआ है? अठारह सौ चालीस का कुल देना है, सात सौ रुपए का आप बीस रुपए के नोट में दे चुके हैं, तो बाकी आपका बिल बचा है अभी भी ग्यारह सौ चालीस रुपए का। अब ग्यारह सौ चालीस रुपए का बिल आपने इस कंडीशन में पे करना है, आपके पास या तो पचास रुपए के नोट है या सौ रुपए के नोट है। अब ये जो पंद्रह नोट आपके पास बचे हैं उनकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है? पंद्रह इंटू पंद्रह मल्टीप्लाइड बाय फिफ्टी, यानी कि साढ़े सात सौ रुपये। ठीक है, अगर उसमें से कुछ दस रुपए के नोट भी हैं तो फिर ये वैल्यू और कम हो जाएगी, लेकिन मैक्सिमम वैल्यू इसकी कितनी बन सकती है? सेवन फिफ्टी। ठीक, बिल पे करना है ग्यारह सौ चालीस, क्या कर पाएंगे? नहीं, तो फिर ये भी गलत हो गया। अब तीसरे वाले को आप खुद चेक कर लीजिएगा, ठीक है, या मैं कर देता हूं, चलिए आपके लिए भी चेक। अट्ठारह सौ चालीस रुपए का बिल पे करना है, दस रुपए के नोट, बीस नोट, दो सौ रुपए का बिल पे कर दिया, टोटल नोट है पचास। ठीक है, टोटल नोट कितने हैं? पचास, फिफ्टी। दो सौ रुपये का बिल पे हो चुका है, सोलह सौ चालीस रुपये का बिल आपको और पे करना है। बीस नोट आपके यहाँ पर लग चुके हैं, कितने नोट बचे होंगे? तीस। तीस में से कुछ नोट या तो पचास के हैं या बीस के हैं। ठीक है, अब अगर सारे के सारे नोट आपके जो तीस के तीस नोट हैं, अगर वो पचास रुपए के भी हैं, तब भी मैक्सिमम वैल्यू कितनी बनेगी? पंद्रह सौ रुपए की। बिल पे करना है सोलह सौ चालीस रुपए का, कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए ये स्टेटमेंट भी गलत है। ठीक है, अब ये वाला तरीका जो है यहाँ पर काम कर रहा है और ये वाला तरीका आपके दिमाग में वहां पर क्लिक करना चाहिए, अदरवाइज नहीं हो पाएगा ये क्वेश्चन। अदरवाइज फिर आप जो मैंने क्वेश्चन वाला तरीका बताया उससे करिएगा, उससे हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि आपको यहां पर चार नंबर दिए गए हैं, two raise to the power forty, three raise to the power twenty one, two raise to the power forty, three raise to the power twenty one, four raise to the power eighteen और eight raise to the power twelve. इनमें से सबसे छोटी संख्या कौन सी है? स्मॉलेस्ट नंबर आपको निकालना है। ठीक है, अब देखो कैसे पता लगेगा, ऐसे तो खैर दिमाग में क्लिक करना बड़ा ही मुश्किल है, but four to the power eighteen को, फोर को आप टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि टू और थ्री तो वैसे ही स्मॉलेस्ट है, इसको तो फैक्टर बना ही नहीं सकते। और एट को आप टू का क्यूब लिख सकते हैं, ठीक है, तो यानी कि ये नंबर आपका two to the power thirty six और ये नंबर भी आपका two to the power thirty six, ठीक है, ये दोनों नंबर बराबर है, यानी कि ये दोनों नंबर बराबर है, ठीक। अब यहाँ पर एक नंबर दिया गया है two to the power forty और यहाँ पर दिया गया है two to the power thirty six. अब देखिए two to the power thirty six two to the power forty से छोटा होगा, यानी कि two to the power forty तो स्मॉलेस्ट हो नहीं सकता, तो यानी कि आपका जो आंसर बनेगा, आंसर आपका ऑप्शन ए नहीं हो सकता, ठीक है। अब आपके पास दो नंबर बचे, एक बचा two to the power thirty six और दूसरा नंबर बचा three to the power twenty one. लेकिन देखो अब यहाँ पे इस क्वेश्चन को ना, अगर इसने कुछ और तरीके से क्वेश्चन दिया होता तो ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाता, क्योंकि three to the power twenty one या two to the power thirty six आप नहीं पता लगा पाओगे कि क्या होता है, अनटिल एंड अनलेस आप उसको फिर सॉल्व करो, उसका क्यूब निकालो। क्यूब निकालने के लिए भी टू, इसको आप two to the power twelve उसका cube, three to the power seven उसका क्यूब, ठीक है। अब आपको पहले टू की पावर ट्वेल्व निकालनी पड़ेगी, फिर उसका क्यूब करो, थ्री की पावर सेवन निकालनी पड़ेगी, उसका क्यूब करो, तब जाके पता लगेगा कि इनमें से छोटा या बड़ा क्या है। लेकिन यहाँ पर देखो, अगर, अब देखो मेरी बात सुनना, अगर ये नंबर छोटा होता, मान लो अगर, अगर ये नंबर छोटा होता, ठीक है, अगर two to the power thirty six three to the power twenty one से छोटा है अगर, इफ, तो आपके आंसर में फिर ये दोनों आंसर होते, या तो फिर आपका आंसर उस केस में ये भी होता और ये भी होता, क्योंकि ये दोनों नंबर तो सेम है। अगर छोटा होता तो फिर ये दोनों होते, लेकिन ऐसा तो है नहीं, answer one and two, two and three type तो है नहीं, आंसर तो सिर्फ A B C D form में है। तो इस हिसाब से आप थोड़ा सा वहाँ पर अगर दिमाग लगाते या लगा सकते तो आपको पता लगेगा कि आंसर जो है इसका ऑप्शन बी है। आप चाहे कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके देख लेना, two to the power thirty six जो है वो आपका three to the power twenty one से बड़ा होता है, ठीक है, two to the power thirty six is greater than three to the power twenty one. अब अगर इसने यहाँ पर कोई नंबर और दिए होते, ठीक है, तो फिर निकाल पाना इस क्वेश्चन को बड़ा मुश्किल था। यहाँ पर इसने स्मॉलेस्ट कहा है इसलिए इस लिहाज से ये निकल गया। और दूसरी चीज मैं आपको और बताऊँ, अगर ये यहाँ पर कह देता इस क्वेश्चन की जगह स्मॉलेस्ट की जगह अगर ये लार्जेस्ट पूछ देता कहीं, ठीक है, इसने पूछा नहीं है क्योंकि ये हमारा ये वाला दिमाग चेक करना चाह रहा था। अगर इसने लार्जेस्ट पूछ दिया होता तब भी आप नहीं निकाल पाते इसको। पूछिए कैसे, क्योंकि two to the power thirty और two to the power thirty six में आपको कंपेयर करना होता तो आपको पता लग जाता कि two to the power forty इनसे बड़ा है, तो आपके ये दो तो आंसर से वैसे ही हट जाते। फिर आपको कंपेयर करना होता इन दो के बीच में। अब इन दो के बीच में कंपैरिजन कर पाते एग्जाम हॉल में कि two to the power forty बड़ा है या three to the power twenty one बड़ा है, नॉट पॉसिबल, ठीक है, नहीं कर पाते। तो इसलिए क्वेश्चन में स्मॉलेस्ट जानबूझ के दिया हुआ था, अगर लार्जेस्ट दिया होता तो ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाता वहाँ पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वन से लेकर नाइन तक की डिजिट्स हैं, इनको हमें तीन रो में अरेंज करना है और इस तरीके से अरेंज करना है कि हर रो में सिर्फ तीन डिजिट हो, that each row contains three digits and the number formed in the second row is twice the number formed in the first row. पहली रो में जो नंबर बन रहा है और दूसरी रो में जो नंबर बन रहा है, दूसरा नंबर रो वाला नंबर पहले वाले का दुगना होगा, और जो तीसरी रो में नंबर बन रहा है, number formed in the third row is thrice the number formed in the first row. Repetition of digits allowed है नहीं, और पहली वाली रो में सिर्फ टू थ्री सेवन और नाइन ही आप जो है वो लिख सकते हैं। तो how many such combinations are possible to be arranged in the three rows. ठीक, अब देखो क्वेश्चन अच्छा है, वन ये तीन नंबर है, ऐसे तीन तीन नंबर के कॉम्बिनेशन बनाने हैं। ये अगर हमारी रो वन है, ये अगर हमारी रो टू है और ये अगर हमारी रो थ्री है, ठीक, पहली रो में हम सिर्फ टू थ्री सेवन और नाइन लिख सकते हैं। ठीक है, रुको इसको मैं इधर लिखता हूं। पहली रो में हम केवल टू थ्री सेवन और नाइन इसी का कुछ कॉम्बिनेशन बना के लिख सकते हैं, और जो भी नंबर यहां पर आएगा दूसरी रो का नंबर उसका डबल होगा और तीसरी रो का नंबर पहली वाली रो का ट्रिपल होगा, तीन गुना होगा। ठीक, अब देखो पहली बात टू थ्री सेवन नाइन से आप क्या क्या नंबर बना सकते हो तीन डिजिट के, क्या क्या नंबर बना सकते हो। टू थर्टी सेवन, रिपीटिशन नहीं करना है, ठीक है, टू थर्टी सेवन, टू थर्टी नाइन, फिर two seventy three, two seventy nine, two seventy nine, two ninety three, two ninety seven, ये बना सकते हो जो टू से स्टार्ट होने वाले हैं। सिमिलरली अगर आप थ्री से स्टार्ट करने वाले बनाओ तो थ्री से क्या बना सकते हो, three twenty seven, three seven twenty nine, three seventy two, three seventy nine, nine sorry three ninety two और थ्री नाइन्टी सेवन। ठीक है, अब सेवन से भी बना सकते हो, लेकिन देखो सेवन से क्यों नहीं बनाओगे मैं आपको बताऊं। सेवन और नाइन, अगर आप सेवन हंड्रेड समथिंग नंबर लेते हो या नाइन हंड्रेड समथिंग नंबर लेते हो, यहां पर मान लो आपका नंबर है सेवन थर्टी टू सपोज, ठीक, या फिर सेवन ट्वेंटी थ्री मान लो, जो भी हमें यहां पर डिजिट दी है टू थ्री सेवन नाइन, उनमें से सेवन हंड्रेड का सबसे छोटा नंबर यही होगा।
अब इसका अगर आप डबल यहाँ पर लिखोगे तो 1400 हो जाएगा ये 1400 समथिंग। तीन गुना करोगे तो 2100 हो जाएगा, लेकिन वो ऐसा हो नहीं सकता। पूछो क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको हर डिजिट में या हर रो में सिर्फ तीन तीन डिजिट का नंबर लिखना है। तो यानी कि पहली वाली रो में हम लोग सेवन से स्टार्ट होने वाला नंबर भी नहीं लिख सकते और सिमिलरली नाइन से स्टार्ट होने वाला भी नहीं लिख सकते, क्योंकि नाइन से स्टार्ट होने वाला लिखेंगे तो नाइन का दुगना एटीन हंड्रेड, नाइन का तीन गुना ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, तो पॉसिबल नहीं है। ठीक है, इसलिए हमारा यहाँ पर नंबर जो है शुरुआती रो में सिर्फ इन्हीं नंबरों में से कोई एक नंबर आ सकता है। ठीक है, एक या मतलब उससे ज्यादा। अब देखो इसमें भी कुछ नंबर जो है वो डिस्कार्ड होंगे। कैसे? जैसे 397 है, 397 का आप थ्री टाइम्स करोगे तो ये थाउजेंड से ज्यादा होगा, तो इसलिए आप पहली रो में इस नंबर को भी नहीं ले सकते। 392 है, 392 भी जो है उसका भी तीन गुना आपका हज़ार से बड़ा हो जाएगा, ये भी नहीं ले सकते। 379 ये भी नहीं ले पाओगे, इसका भी तीन गुना आपका हज़ार से बड़ा हो जाएगा। 372 ये भी नहीं ले पाओगे, इसका भी हज़ार गुना, इसका भी तीन जो है वो हज़ार गुने से बड़ा हो जाएगा। तो फिलहाल हमारे पास ये कुछ पॉसिबिलिटीज बचती हैं। ठीक है, ये हम देखते हैं। अब यहां पर मान लो अगर हम पहला नंबर लेते हैं 237, ठीक, पहला नंबर 237, इसका डबल यहां पर आना है। वो इसका डबल क्या होगा? Just multiplied by two, you will get 474। But क्या ये 474 यहां पर आ सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि यहां पर क्या लिखा था कि रिपीटिशन ऑफ डिजिट अलाउड नहीं है, लेकिन यहां पर देखो चार भी रिपीट हो रहा है और सेवन भी रिपीट हो रहा है, तो रिपीटिशन अलाउड नहीं है, यानी कि 237 को भी हम वहां पर नहीं ले सकते, ये भी डिस्कार्ड कर दो। ठीक, चलो आगे देखो। इसके बाद अगर मैं पहली रो में 239 लेता हूं, इसका दुगना करो कितना आएगा? 478। ठीक है, और इसका तीन गुना करो तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। देखो अब क्वेश्चन को बड़े आराम से देखना, जैसे ही आपने नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन करा तो यहां पर सेवन आया, तो which is again a repetition. इससे आगे जाने की जरूरत ही नहीं है, इससे आगे जाके अपना टाइम खराब मत करो कि इसका तीन गुना क्या आएगा, जो भी आए नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन तो पहले ही हो गया ना, और सेवन और सेवन रिपीट हो रहा है, तो इसलिए आगे नहीं जाना है। तो यानी कि टू थर्टी नाइन भी डिस्कार्डेड है, ये भी नहीं यूज कर सकते। ठीक, आगे देखो अगला नंबर 273, 273, इसका दुगना करो, थ्री टू ज़ा सिक्स, ठीक है, मतलब टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, कैरी वन, टू टू ज़ा फोर, वन फाइव, फाइव फोर्टी सिक्स। यहां तक तो ठीक है, कहीं कोई रिपीटेशन भी नहीं है, कुछ नहीं है। इसका तीन गुना करो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, कोई रिपीटेशन नहीं। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन कैरी टू, थ्री टू ज़ा सिक्स और टू एट, ये एक नंबर बन रहा है। देखो यहां पर किसी प्रकार का कोई रिपीटेशन भी नहीं है और कंडीशन भी सेटिस्फाइड है, यानी कि हमारा जो एक कॉम्बिनेशन बना वो तो ये बना है 273, 546 और 819, एक कॉम्बिनेशन तो ये बना, ठीक, एक कॉम्बिनेशन ये बना तो ये वाला नंबर हमने ले लिया है। अब इसके बाद 279, 279 को बनाओ, ठीक है, देखो 279 को बनाओ, 279, नाइन टू ज़ा एटीन कैरी वन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन और वन, फिफ्टीन कैरी वन, टू टू ज़ा फोर और वन फाइव। देखो फाइव और फाइव रिपीट हो गए तो ये भी नहीं लग सकता, यानी कि 279 जो है इसको भी डिस्कार्ड करना पड़ेगा। इसके बाद आगे ऐसे ही चेक करना है, इसमें और कुछ नहीं करना है। 293, 293, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू नाइन, टू एट ज़ा, टू नाइन ज़ा एटीन कैरी वन, टू टू ज़ा फोर कैरी वन फाइव, ठीक है, अभी तक कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जैसे ही इसको थ्री से मल्टीप्लाई करोगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, थ्री थ्री ज़ा नाइन नहीं आ सकता क्योंकि नाइन और नाइन रिपीटिशन में आ गए, तो ये भी नहीं आ सकता, दिस इज अगेन रॉन्ग। फिर इसके बाद 297 चेक कर लो, 297 आप करोगे, 297, टू सेवन ज़ा फोर्टीन कैरी वन, टू नाइन ज़ा एटीन कैरी वन नाइन, ठीक है, फिर से नाइन और नाइन रिपीटिशन में आ गए, आगे जाने की ज़रूरत नहीं, यहीं से इसको भी डिस्कार्ड करो, ठीक है, तो ये भी डिस्कार्ड हो गया। अब हमारे पास सिर्फ दो नंबर बचे हैं चेक करने के लिए, या तो 327 और 329। तो 327 का दुगना कितना आएगा, 654, और इसका तीन गुना कितना आएगा, तीन गुना कितना आएगा, 21, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन कैरी टू, थ्री टू ज़ा सिक्स और टू एट और थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये बिल्कुल ठीक है। तो दूसरा कॉम्बिनेशन हमारा ये बना है, दैट इज 327, 654 और 981, ठीक है, दूसरा कॉम्बिनेशन हमारा ये बन गया, ये नंबर भी हमारा ठीक है, इसको भी हम ले सकते हैं पहली रो में। दूसरी रो में 329 चेक कर लो, बनेगा नहीं, करके देख लो, ठीक है, नाइन टू नाइन ज़ा एटीन कैरी वन, टू टू ज़ा फोर, वन फाइव, टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक। अगला तीन से करोगे, तीन से करोगे, three into nine twenty seven, carry two, three two ज़ा सिक्स और टू एट, एट और एट का रिपीटिशन नहीं हो सकता, तो ये नंबर भी डिस्कार्ड। तो हमारे ऐसे दो ही कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, two seventy three, five forty six, eight one nine, three two seven, six five four, nine eight one, ठीक। तो आंसर हमारा क्या बना, only two such combination are possible, correct answer is option C, ठीक है। चलो आगे देख लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि एक्स और वाई जो है वो एक तीन किलोमीटर की रेस में पार्टिसिपेट करते हैं सर्कुलर कोर्स के अराउंड। सर्कुलर कोर्स है मतलब सर्कुलर ट्रैक है जिसकी लेंथ 300 मीटर है। उनकी स्पीड का रेशियो थ्री टू टू है। अगर वो एक ही डायरेक्शन में एक ही साथ स्टार्ट करते हैं तो how many times would the first one pass the other. Start off को जो है वो as a count, as a pass count नहीं किया गया है, ठीक है। तो देखो सर्किल है, सर्कुलर ट्रैक, ठीक है, सर्कुलर ट्रैक है, लो बना दिया सर्कुलर ट्रैक, ठीक है, ये सर्कुलर ट्रैक है। इस सर्कुलर ट्रैक की लेंथ दी हुई है 300 मीटर की। उसमें दो दोस्त हैं एक्स और वाई जो दौड़ना शुरू करते हैं। सपोज करो कि ये मेरी स्टार्टिंग पोजीशन है, ठीक है, this is S starting position. यहां से ये लोग सपोज करो इस दिशा में भागना शुरू करते हैं, सेम डायरेक्शन में ही भागेंगे, रेस में एक ही डायरेक्शन में भागते हैं, और इसकी पूरी लेंथ दी हुई है 300 मीटर की। दोनों की जो स्पीड का रेशियो है एक्स रेशियो वाई, ये थ्री इज टू टू है, और ये रेशियो किसका है, इनकी स्पीड का, ठीक। अब देखो इस क्वेश्चन को कैसे करो, मैं आपको बताऊं। इसको आप ट्रैक को तीन पार्ट में डिवाइड कर दो, तीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दो, ठीक है, और हर पार्ट की लेंथ है 100-100 मीटर। अब दोनों देखो चलना शुरू हुए, एस जितने समय में three units of distance cover करेगा, वाई उतनी ही देर में two units of distance cover करेगा, ठीक है बात, क्योंकि समय बराबर होगा और स्पीड का रेशियो अगर थ्री टू टू है, कोई गाड़ी मान लो 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है, दूसरी गाड़ी 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है, दोनों साथ चलना शुरू होते हैं, एक घंटे के बाद दोनों एक दूसरे से कितने दूरी पर होंगे? पहली वाली अगर 50 किलोमीटर की रफ्तार से चलती है तो वो 50 किलोमीटर चलेगी एक घंटे में, दूसरी वाली अगर 100 किलोमीटर प्रति घंटे चलती है तो वो 100 किलोमीटर चल गई होगी, तो दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो गई, 100 किलोमीटर, ठीक है, सॉरी 100 माइनस 50 यानी कि 50 किलोमीटर। अब यहां पर देखो एक्स और वाई दोनों चलने शुरू होते हैं और दोनों एक साथ दौड़ना शुरू करते हैं। जब एक्स ने पहला चक्कर लगा के एक्स तीन यूनिट कवर करा, मैंने आपको क्या बताया कि टोटल लेंथ है 300, टोटल लेंथ है 300, मैंने उसको तीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, यानी कि हर पार्ट की लेंथ कितनी हो गई, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक। मतलब मैं इसको अगर नाम दे दूँ ए बी, तो एस से लेकर ए तक इज 100, ए से लेकर बी तक इज 100 और बी से लेकर एस तक इज अगेन 100, ठीक। अब एक्स जब तीन यूनिट चलेगा, तीन यूनिट का मतलब है कि एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट। एक्स जब अपना एक चक्कर लगा चुका होगा तो वाई उस समय दो यूनिट चला है, यानी कि वाई उस समय एक और दो, यानी कि एक्स जब पहला चक्कर कंप्लीट करके वापस स्टार्टिंग पॉइंट पर आया तो वाई कहां पर होगा, यहां पर, ठीक। रेस चल रही है, चल रही है, दोनों भाग रहे हैं। उसके बाद वापस से अगले चक्कर में एक्स जो है वो फिर से अपने क्या करेगा, तीन चक्कर पूरे करेगा, मतलब तीन यूनिट पूरी करेगा, एक दो तीन, ठीक। वाई उतनी देर में फिर से दो यूनिट पूरी करेगा, एक दो, ठीक। यानी कि एक्स अपने दो चक्कर लगा के यहां पर आ चुका है, वाई ने अपना एक चक्कर पूरा किया और वो यहां पर पहुंचा है। अब वो अभी इधर को जाएगा, लेकिन वाई जो है, एक्स जो है वो पहले यहां पर पहुंच चुका है। एक्स के दो चक्कर पूरे हो गए हैं, वाई का एक चक्कर पूरा हुआ है और वो यहां पर पहुंचा है, लेकिन अभी तक दोनों मिले नहीं है क्योंकि एक्स हल्के चल रहा है और वाई जो है उसके आगे भाग रहा है अभी, ठीक। इसके बाद जैसे ही आप आगे और बढ़ेंगे, अगले राउंड में क्या होगा कि एक्स फिर से तीन यूनिट कवर करेगा, एक दो तीन, और वाई अब दो यूनिट कवर करके एक और दो यहां आ जाएगा, लेकिन इनके बीच की जो दूरी होगी वो पूरे के पूरे एक राउंड की हो चुकी होगी। एक्स अपने तीन राउंड पूरे करके यहां पर आया है, वाई ने अपना पहला राउंड जब पहला कवर किया तो वो उतनी देर में एक दो, फिर उसके बाद एक दो, फिर एक दो, ठीक है, दोनों यहां पर पहुंच तो गए हैं, लेकिन एक्स जो है वो वाई से एक राउंड आगे है, ठीक है। और यहां पर वो लोग मिल रहे हैं तो पहली बार यहां पर क्रॉसिंग हो रही है, लेकिन पहली बार क्रॉसिंग कितने राउंड के बाद हो रही है, तीन राउंड के बाद, ठीक है। जब एक्स ने तीन राउंड कवर कर लिए हैं, या फिर आप ये कहिए कि 300 मीटर का एक राउंड है, एक्स ने तीन राउंड कवर कर लिया, मतलब एक्स ने कितना डिस्टेंस कवर कर लिया है, 900 मीटर का, तब वो पहली बार जाके मिले। रेस है टोटल तीन किलोमीटर की, 300 मीटर का एक चक्कर है, मतलब अब एक्स तेज भाग रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि रेस तो एक्स ही जीतेगा। जब एक्स इसके 10 चक्कर लगा लेगा तो रेस पूरी हो जाएगी, ठीक है। अब एक्स जो है वो 900 मीटर जब कवर करता है तो पहली बार ये लोग मिलते हैं। उसके बाद जब दूसरे बार ये कब मिलेंगे, जब एक्स के छह चक्कर हो चुके होंगे और वाई के चार चक्कर हुए होंगे। एक्स के छह चक्कर हुए मतलब एक्स जो है वो 1800 मीटर चल गया, तब ये दूसरी बार मिले। इसके बाद एक्स जो है वो 2700 मीटर चला, यानी कि एक्स के यहाँ पर तीन चक्कर, यहाँ पर छह चक्कर, यहाँ पर नौ चक्कर, नाइन राउंड्स पूरे हो चुके हैं, ठीक है। और इसके होंगे छह राउंड पूरे वाई के। 2700 मीटर में जाके ये तीसरी बार मिला, पहली बार मिला 900 मीटर पे, दूसरी बार मिला 1800 मीटर पे, तीसरी बार मिला 2700 मीटर में। इसके बाद ये आगे मिलता फिर से 900 मीटर के बाद 3600 मीटर पे, लेकिन 3600 मीटर तक तो वो भागेगा ही नहीं, बेवकूफ थोड़ी है कि 3600 मीटर तक भागते ही रहेगा। रेस तो तीन किलोमीटर की है ना, तो रेस तो तीन किलोमीटर मतलब 3000 मीटर में खत्म हो गई, 3000 मीटर में रेस खत्म हो गई है, वो भागते ही थोड़ी रहेगा उससे मिलने के लिए, ठीक है। तो वो नहीं भागेगा, वो रुक जाएगा और तीन बार वो उसको यहाँ पर क्रॉस करेगा। एक्स जो है वो तीन बार वाई को क्रॉस करेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन बी, ठीक है। आई होप क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि if the order of the letters in the English alphabet is reversed, English alphabet के जो लेटर्स होते हैं 26 लेटर्स, उनको अगर आप रिवर्स ऑर्डर में लिख दें और each letter represents the letter whose position it occupies, then which of one of the following represents Lucknow. यानी कि उल्टे डायरेक्शन में अगर आप वर्ड लिखेंगे, मतलब ए बी सी डी की जगह अगर आप Z X Z Y X ऐसे करके लिखे तो लखनऊ को आप कैसे लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए इसको करने के दो तरीके हैं। एक तो बड़ा ही साधारण तरीका है। साधारण तरीका यह है कि आप सारे के सारे पहले ए बी सी डी सीधा लिखिए, उसके नीचे आप उल्टा करके लिखिए और देख लीजिए कि एल के नीचे क्या आ रहा है, ठीक है, और यू के नीचे क्या आ रहा है, वैसे भी हो जाएगा। दूसरा तरीका एक ये है कि आपको अगर थोड़ा सा इनके लिए ना एक चीज ये याद होनी चाहिए, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं एजोटी। एजोटी बेसिकली इन फॉर्म मतलब इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का काम आता है। एजोटी का मतलब होता है, ये होता है वन, सॉरी गलत हो गया ये, I am very sorry, E J O T Y, ठीक है। ये इनकी पोजीशन याद करने का तरीका है बस। मतलब ई जो है वो पांचवें पोजीशन में होता है, जे दस में, ओ आपका होता है पंद्रह में, टी होता है बीस में और वाई होता है पच्चीस में, ठीक है। ये सिर्फ पोजीशन याद करने का मतलब है, ठीक है। और अब देखो सबसे पहला नंबर है एल। एल आपका कहां पर आता है, ओ से पहले, जे के एल। तो एल की आपकी जो पोजीशन सीधे डायरेक्शन में अगर मैं बात करूं तो ट्वेल्थ पोजीशन बनेगी, ठीक है। तो इसकी जगह पे जो रिवर्स से आएगा, यानी कि ट्वेल्थ पोजीशन पे रिवर्स से क्या आएगा, अगर आप इसको उल्टा करके लिखते तो रिवर्स से क्या आता ट्वेल्थ पोजीशन पे, twelfth position from the starting is L, तो twelfth position from the reverse क्या होगी, वो कैसे निकालते हैं वो आपको आई होप पता होगा कि 26 अल्फाबेट टोटल होते हैं, उसमें प्लस वन और माइनस ट्वेल्व। आपको जो भी पोजीशन रिवर्स में निकालनी है उसको आपको निकालने के लिए 27 में से माइनस करना होता है, यानी कि फिफ्टींथ नंबर वाला लेटर यहां पर आएगा।
तो फिफ्टींथ नंबर पे क्या लेटर होता है? ओ। तो यानी कि एल की जगह रिवर्स से आप लिखेंगे तो ओ आएगा, तो ओ तो सभी जगह है, ठीक है। अब दूसरे में देखिए आप एक चीज थोड़ा सा अगर दिमाग खोलकर अगर काम करेंगे तो ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, नहीं तो ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आप तीसरा नंबर देख लीजिए, एक्स, एक्स, एक्स और एक्स सब में सेम है। इसके बाद सेकंड लास्ट देख लीजिए, एल, एल, एल सब में सेम है, ठीक है। उससे पहले वाला एम, ये भी सब में सेम है, तो इनको चेक करने की जरूरत नहीं है। लास्ट वाले में आपका या तो डी होगा या ई होगा, ठीक है। अब डी और ई कैसे पता लगेगा, देखो, या फिर आप सेकंड नंबर भी चेक कर सकते हो क्योंकि यहां पर या तो जी है या एफ है, ये चेक कर लो। सेकंड पर आपका है यू। अब यू देखो आपका अगर स्टार्टिंग से आप चलो तो यू टी के बाद आता है, तो यानी कि यू की पोजीशन क्या होगी, यू की पोजीशन होगी twenty first from the start. तो रिवर्स से ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन पे क्या आएगा, twenty six plus one minus twenty one, यानी कि twenty seven minus twenty one is six, यानी कि सिक्स पोजीशन पे कौन सा अल्फाबेट है वो आएगा यू की जगह। सिक्स पोजीशन पे क्या होता है, फाइव इज ई, तो सिक्स इज एफ, तो सिक्स पर एफ आएगा, यानी कि या तो हमारा answer O F O F ये दोनों में से कोई है, यानी कि ये आंसर नहीं हो सकता, answer can not be A, answer can not be A और बी नहीं हो सकते, ठीक है। अब हमें ये तो पता लग गया कि ओ एफ ओ एफ है। अब लास्ट वाला चेक कर लो, लास्ट वाले में क्या नंबर है, डब्लू, ठीक है। डब्लू की पोजीशन आपको पता होगी T U V W X Y Z, ठीक है। अगर ये है तो यू वी डब्ल्यू यानी कि twenty one, twenty two, twenty three, इसकी पोजीशन शुरुआत से होती है ट्वेंटी थर्ड, क्या होती है, ट्वेंटी थर्ड, ठीक है। तो एंड से इसकी position twenty six plus one minus twenty three क्या होगी, twenty seven minus twenty three is fourth, यानी कि फोर्थ नंबर का जो लेटर होता है वो यहां पर आएगा। और फोर्थ नंबर पे क्या होता है, डी का फाइव है तो फोर्थ होता है, मतलब ई का फाइव है, इससे पहले वाला डी दैट इज फोर्थ, तो यानी कि इसकी जगह पर आएगा डी, ठीक है। तो डी आएगा तो ये नंबर हमारा बनेगा ये, ठीक है। अब बाकी अगर आपको ये वाला तरीका नहीं पता है तो मैंने आपको सिंपल बता दिया, ए बी सी डी पहले सीधा लिख लो, उसके नीचे उल्टा लिख लो जेड से, और फिर देख लो कि एल की जगह क्या आ रहा है, इसकी जगह क्या आ रहा है, उसकी जगह क्या आ रहा है, ठीक है। सबकी जगह अलग अलग निकालोगे तब भी निकल जाएगा। अगर ये तरीका पता है, ये वाला अगर मेथड पता है तो इससे भी कर सकते हो।
है ना। लेकिन इसमें भी थोड़ा सा अगर आप अपनी दिमाग को खोल के अगर चलोगे तो पूरा का पूरा नंबर चेक नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ दो तीन चेक करने से ही बन जाएगा, क्योंकि इसी तरीके से ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हमेशा ऐसे ऑप्शन दिए जाएं, कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि अलग-अलग है तो आपको चेक भी करना पड़ सकता है, ठीक। चलो आगे देख लेते हैं। चलो ये वाला क्वेश्चन जो है इस सेशन का हम लोग लास्ट क्वेश्चन रखेंगे। वैसे तो खैर मैं उम्मीद कर रहा था कि सेशन छोटा होगा, लेकिन बहुत लंबा सेशन हो गया ये। चलो कोई बात नहीं, आप देखिएगा, आप बताइएगा कि पसंद आया या नहीं आया सेशन आपको। चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं कि एक चेस का टूर्नामेंट चल रहा है जिसमें डेढ़ सौ लोग खेल रहे हैं, ठीक है, वन फिफ्टी एंट्रेंट्स हैं। The player is eliminated whenever he loses a match, यानी कि वो उसने एक मैच खेला और जैसे ही वो प्लेयर, कोई भी प्लेयर हारा वो सीधे बाहर हो गया, ठीक है, दोबारा उसको मौका नहीं मिलेगा। तो ये भी लिखा गया है कि कोई भी मैच जो है वो टाई या ड्रॉ नहीं होता है। तो पूरे के पूरे टूर्नामेंट में कितने मैच खेले गए ये आपको बताना है, ठीक। देखो आसान क्वेश्चन है, डेढ़ सौ अगर लोग खेल रहे हैं तो डेढ़ सौ लोग, अब कोई आदमी अकेला तो खेलेगा नहीं, दो आदमी मिलके एक साथ खेलेंगे, तो टोटल आपके सेवेंटी फाइव मैचेस हो जाएंगे, ठीक है। अब ये सेवेंटी फाइव, ये तो ठीक है, ये तो इवन नंबर था, डिवाइड बाय टू करा आपने तो सेवेंटी फाइव आ गया, बट सेवेंटी फाइव आपका ऑड नंबर है। लेकिन सेवेंटी फाइव को अगर आप टू से डिवाइड करेंगे, ये सेवेंटी फाइव जो है इसको अगर आप दो से डिवाइड करेंगे तो आपके थर्टी सेवन मैचेस तो बनेंगे, प्लस एक बंदा ऐसा बच जाएगा जिसने अभी तक मैच नहीं खेला, ठीक। तो ये थर्टी सेवन मैचेस हो गए। इन थर्टी सेवन मैचेस से थर्टी सेवन लोग आगे जाएंगे, प्लस एक बंदा ये भी है तो थर्टी एट हो गए, ठीक है। ये वाला कॉलम पर नजर रखिएगा, ये आपके नंबर ऑफ मैचेस है, ठीक। थर्टी एट हो गए। अब थर्टी एट तो फिर से ठीक है, दो दो लोग खेल सकते हैं, नाइनटीन हो गए। अब ये जो नाइनटीन लोग हैं ये इसमें से फिर आप इसको टू से डिवाइड करें तो नाइन आएगा, लेकिन प्लस वन आ जाएगा, फिर वो एक बंदा बच गया। फिर वो नौ प्लस एक मिला के दस, दस को फिर दो से डिवाइड करें पाँच, पाँच को आप फिर से दो से डिवाइड करें तो दो आएगा, फिर यहाँ प्लस वन आ गया, फिर ये दो और एक मिला के तीन, तीन का फिर तीन को आप दो से डिवाइड करेंगे तो वन ही आएगा, मतलब एक ही मैच होगा, प्लस यहाँ पर वन आएगा, फिर वन और वन टू, और टू का फिर एक मैच, ठीक है। तो इस कॉलम को आप ऐड कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। Five plus seven is twelve, twelve plus nine twenty one, twenty one, एक minute, five plus seven twelve, twenty one, thirty, thirty five, thirty seven, thirty nine, carry three, ten, thirteen, fourteen. Total number of matches is one forty nine. Answer is option C.
तो सेशन थोड़ा सा लंबा हो गया, लेकिन मुझे बताइएगा आपको सेशन पसंद आया या नहीं आया, ठीक है? क्योंकि इस तरीके के ही सेशन जो है हम लोग आगे आने वाले दिनों में लेंगे और उम्मीद करते हैं कि आपके सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो इस 2022 के साल के पूरे करा दिए जाएँ। तो मुझे बताइएगा कि सेशन आपको पसंद आया या नहीं आया। तो इस सेशन में जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सेशन को लेकर अपने जो भी आपके फीडबैक्स हैं वो ज़रूर मुझे बताइएगा। अगर आपको लग रहा है कि क्वेश्चन हम थोड़ा ज़्यादा डिटेल में डिस्कस हो रहा है, टाइम ज़्यादा लग रहा है, तो वो भी मुझे बताइएगा, मैं और शॉर्ट में करा दूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं आपको क्वेश्चन इस तरीके से कराना चाहता हूँ कि थोड़ा सा आपका दिमाग खुले, क्योंकि वहाँ पर जाके अल्टीमेटली पेपर आपको सॉल्व करना है, है ना। मैं तो यहाँ पर शॉर्टकट फॉर्म में बता दूंगा, लेकिन फ़ायदा क्या है अगर आपको समझ में ही नहीं आया, वहाँ पर जाके आप कुछ इधर उधर की तिकड़मबाजी करें, क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ, तो फिर वो अच्छी बात नहीं है, ठीक है। और एक दिन का अगर आप इतना थोड़ा सा एक, एक सवा घंटा निकाल के अगर देख लें सेशन को, तो आपको थोड़ा सा क्वेश्चंस का आइडिया आ जाएगा और नए नए कंसेप्ट भी आपको यहाँ पर पता लग रहे हैं कि क्वेश्चन में अपना दिमाग अप्लाई करना कैसे है, ठीक है। क्वेश्चन में दिमाग अप्लाई करना कैसे है ये भी पता होना चाहिए, ठीक। चलिए तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। इस सेशन के बारे में अपना फीडबैक बताइएगा, फिर उसके बेसिस पर हम लोग जो है वो नेक्स्ट सेशन आपके सामने लेके आएंगे। चलिए तो बहुत बहुत ध्यान ध्यान रखिएगा अपना, पढ़ाई करते रहें। Please do take care, thank you, have a nice day, bye bye.